हेलो बच्चों, मैं Pradeep Mishra TargetOn Engineer पे आपका फिर से स्वागत करता हूँ। जैसा कि हम लोगों ने देखा है कि प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी की सीरीज चल रही है, जो प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी की सीरीज चल रही है उसमें तीन क्लासेस हो चुकी, ठीक है, उसमें तीन क्लासेस हो चुकी हैं। जिनकी आज पहली क्लास हो, जिनकी भी आज पहली क्लास हो, वो पीछे की तीनों क्लास देखते हुए आगे आए, तब आगे पढ़ने का मजा है। बीच बीच में अगर कुछ भी चीज़ आप देखेंगे तो उसमें मजा आपको नहीं आएगा, ठीक है। तो आशा करते हैं आप लोग सब लोग स्वस्थ होंगे, ठीक। थोड़ा सा बीमारियों से भी बच के रहना है क्योंकि फेज ऐसा चल रहा है, उसमें नौकरी भी लेना है, सब कुछ करना है। तो सब कुछ करना है तो भाई सेफ्टी के साथ सब कुछ करते हुए आगे बढ़ना है, क्योंकि हमने देखा है बहुत सारे बच्चों को कि जब एग्जाम आता है पहले मेहनत होती रहती होती रहती और फिर अचानक से बीच में तबीयत खराब हो गई या आगे तबीयत खराब हो गई, ठीक है, या एग्जाम के टाइम पे तबीयत खराब हो गई, तो होगा क्या उससे, होगा क्या उससे कि जो आपकी पूरी मेहनत है अगर आप लास्ट टाइम पे रिवाइज नहीं कर पाए, आप पहले से कितना भी पढ़ लो, अगर आप रिवीजन नहीं कर पाए लास्ट टाइम पे तो होगा क्या, फिर दिक्कत आती है, ठीक है। हो सकता है सिलेक्शन हो जाए लेकिन 95% चांस है कि सिलेक्शन नहीं होगा। तो स्वास्थ्य को भी ध्यान में रखते हुए आगे जाना है, स्वास्थ्य को भी ध्यान में रखते हुए आगे जाना है, दोनों चीजें मेंटेन करके चलना है कि पढ़ाई भी हमारी बाधित ना हो और स्वास्थ्य भी हमारा बाधित ना हो, ठीक है। तो चलिए हम लोग अपनी सीरीज को आगे बढ़ाते हैं। हम लोगों ने पैटर्न अलाउंसेस के बारे में बात करना शुरू किया था, जिसमें हम लोगों ने पिछले वीडियो में श्रिंकेज अलाउंस के बारे में डिटेल में जाना, श्रिंकेज अलाउंस के बारे में डिटेल में जाना, और हमने भी जाना कि श्रिंकेज अलाउंस में जो टाइप ऑफ श्रिंकेज होते हैं, लिक्विड श्रिंकेज, सॉलिडिफिकेशन श्रिंकेज और सॉलिड कॉन्ट्रैक्शन, कौन किसको कंपनसेट करता है, किसको राइजर कंपनसेट करता है, किसको पैटर्न कंपनसेट करता है, ये सारी चीजें हमने जाना। क्या चीज उसमें एक्सेप्शन थी, क्या चीज उसमें एक्सेप्शन थी वो भी हमने जाना, ठीक है। और तीसरी चीज हमने ये जाना कि वो पॉजिटिव अलाउंस है या निगेटिव अलाउंस है। अगर पॉजिटिव अलाउंस किस किस मटेरियल के लिए है और निगेटिव अलाउंस किस मटेरियल के लिए, वो भी जाना। प्लस किसमें कितना कॉन्ट्रैक्शन होता है, किसमें कितना क्या होता है, वो सारी चीजें भी हमने जानी। और मैंने ये भी आपको बताया था लास्ट वीडियो में, मैंने आपको ये भी बताया था कि आपको चीजों को मेमोराइज नहीं करना है उसमें, ठीक है। वो एग्जाम में देगा, 99% चांस है वो एग्जाम में देगा। जिसमें नहीं होता या जिसमें मैक्सिमम होता है वो चीजों को दिमाग में रखना है, उसकी भी वैल्यू नहीं रटनी है, उसकी भी वैल्यू नहीं रटनी है आपको। आपको क्या करना है, उस चीज को बस दिमाग में रखना है कि हाँ इसका मैक्सिमम होता है ब्रास का और किसमें मिनिमम होता है। इनवार और बिस्मथ एक ऐसा मटेरियल है जिसमें सॉलिड कॉन्ट्रैक्शन मिनिमम होता है। सॉलिड कॉन्ट्रैक्शन क्या होता है, मिनिमम होता है। तो ठीक है बेटा। और एक बात, कल के वीडियो में हमने देखा था, ठीक है, लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि उसमें एक मैंने आपको क्वेश्चन दिया हुआ था, ठीक है, कि हमें एक पैटर्न को डिजाइन करना था, एक पैटर्न को हमें क्या करना था, डिजाइन करना था, और फाइनल ऑब्जेक्ट के साथ डायमेंशन दी हुई थी। तो फाइनल ऑब्जेक्ट की डायमेंशन दी हुई थी कुछ ऐसा ऑब्जेक्ट बनाना था, ये दिया हुआ था 100 mm, ये दिया हुआ था 150 mm और ये दिया हुआ था 80 mm। और ये, ये ऑब्जेक्ट बन रहा है किस मटेरियल का, ये ऑब्जेक्ट बन रहा है किस मटेरियल का, तो हमें पैटर्न को डिजाइन करना था, पैटर्न को डिजाइन करना था। तो आपने इसको सॉल्व किया होगा तो कुछ बच्चों के आंसर आए होंगे, कुछ बच्चे हो सकता है अभी भी ना समझ पा रहे हों, कुछ बच्चे हो सकता है अभी भी ना समझ पा रहे हों। तो यानी कि अगर हम लोग श्रिंकेज अलाउंस को कंसीडर करते हुए जाएँगे तो हमें पैटर्न को ओवरसाइज बनाना पड़ेगा, पैटर्न को ओवरसाइज बनाना पड़ेगा, पैटर्न को ओवरसाइज बनाना पड़ेगा, तो मतलब इनमें डायमेंशन कुछ ना कुछ ऐड करनी पड़ेगी। तो अगर ये एक्स है, ये वाई है और ये जेड है, ये एक्स है, ये वाई है और ये जेड है, तो होगा क्या, ये किस मटेरियल का बना हुआ है बेटा, ये किस मटेरियल का बना हुआ है, ये स्टील का बना हुआ है। तो स्टील का उसने सॉलिड कॉन्ट्रैक्शन दे रखा था 20 mm पर मीटर, 20 mm पर मीटर। इसका मतलब ये है कि 1000 मीटर डायमेंशन में, 1000 मीटर डायमेंशन में 20 mm का कॉन्ट्रैक्शन होगा, 20 mm का कॉन्ट्रैक्शन होगा, ठीक है, 20 mm का कॉन्ट्रैक्शन होगा। तो, तो क्या करना है हमें, अगर इसके रिस्पेक्ट में एक मैं निकालना सिखा देता हूं, उसके बाद आप लोग समझ जाएँगे। अगर इसके रिस्पेक्ट में हम लोग देखें, इसके रिस्पेक्ट में देखें कि, कि जो है 1000 mm डायमेंशन में 20 mm का कॉन्ट्रैक्शन होगा, तो यानी कि एक mm जो भी डायमेंशन होगी, एक mm की जो भी डायमेंशन होगी वो 20 अपॉन 1000 mm का कॉन्ट्रैक्शन होगा। सिंपल मैथमेटिक्स है बेटा, बस सिंपल गणित लगाना है आपको, कॉन्ट्रैक्शन होगा। फिर कहने का क्या मतलब है कि हमें 100 mm चाहिए, तो 100 mm में, 100 mm डायमेंशन में, 100 mm डायमेंशन में बीस बटे एक हजार गुणे सौ एम एम का कॉन्ट्रैक्शन होगा, कॉन्ट्रैक्शन होगा। तो काटिए इसको, काटिए इसको, दो जीरो से दो जीरो कट गए, एक से ये कट गया, मतलब कि आंसर आ गया टू एम एम कॉन्ट्रैक्शन, टू एम एम कॉन्ट्रैक्शन। तो कहने का मतलब ये है कि जो भी 100 एम एम वाली डायमेंशन रहेगी उसमें 2 एम एम का कॉन्ट्रैक्शन हो जाएगा, तो यानी ये 98 की बन जाएगी। ये किसकी बन जाएगी, 98 की, अगर हम लोग एग्जैक्ट 100 का बना देते हैं तो। यानी कि 2 एम एम को कंपनसेट करने के लिए क्या करना पड़ेगा हमें, 2 एम एम पहले ही ओवर साइज कर दो उसको, 2 एम एम पहले ही ओवर साइज कर दो, कि मतलब कि ये वाली जो डायमेंशन है उसको 102 एम एम कर दो। समझ में आ गया? उसको क्या कर दो, पहले ही 102 एम एम कर दो, ताकि वो कॉन्ट्रैक्ट होने के बाद 100 एम एम का साइज हमें मिल जाए। वैसे ही 150 वाला जो है इसका आंसर आ जाएगा 153 एम एम, 153 थ्री एम एम आ जाएगा, ठीक है। अब आप लोग इसको सॉल्व कर लेंगे और इसकी वैल्यू शायद आती है 81.6 एम एम आ जाएगी, 81.6 एम एम जेड की आ जाएगी। मतलब जो हमारा डायमेंशन होगा वो एक सौ दो इंटू एक सौ तिरपन इंटू eighty one point six M M का हो जाएगा। तो इस साइज का अब हम लोग पैटर्न बनाएंगे। तो हमने यहाँ पे देखा, हमने यहाँ पे क्या देखा, का साइज देखो बढ़ गया, तो पैटर्न का साइज ओवर साइज बना रहे तो यानी ये किस टाइप का अलाउंस है, पॉजिटिव अलाउंस है। ये किस टाइप का अलाउंस है, पॉजिटिव अलाउंस है, ठीक है। तो चलिए अलग आगे जो दूसरे टाइप के और अलाउंसेज होते हैं उनके बारे में हम लोग पढ़ते हैं। जो दूसरे टाइप के और अलाउंसेज हैं उनके बारे में हम लोग पढ़ते हैं। एक सेकेंड अलाउंस उसमें दिया हुआ था बेटा, ड्राफ्ट अलाउंस। ड्राफ्ट अलाउंस क्या है? ड्राफ्ट अलाउंस ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, काफी एग्जाम में पूछा गया ड्राफ्ट अलाउंस। ड्राफ्ट अलाउंस ये हमारा पैटर्न है, ये भी हमारा पैटर्न है, और ये मोल्डिंग सैंड के अंदर फिट है। ये क्या है? मोल्डिंग सैंड के अंदर फिट है, मोल्डिंग सैंड के अंदर फिट है, मोल्डिंग सैंड के अंदर फिट है। होता क्या है बेटा, होता क्या है मोल्डिंग सैंड के अंदर फिट है? होता क्या है कि जब हम पैटर्न को पैटर्न को मोल्डिंग सैंड मटेरियल से बाहर खींचते हैं, तो बाहर खींचते हैं तो एक फोर्स ऑफ एडहेशन लग रहा होता है। क्या लग रहा होता है? फोर्स ऑफ एडहेशन लग रहा होता है। फोर्स ऑफ एडहेशन वो फोर्स है जो दो डिफरेंट मॉलिक्यूल्स, दो डिफरेंट मटेरियल्स के मॉलिक्यूल्स के बीच में लगेगा। मतलब मोल्डिंग सैंड मटेरियल और जो पैटर्न जिस मटेरियल का बना हुआ है उनके बीच में लगेगा, ठीक है। और फोर्स ऑफ कोहेशन क्या है कि सेम मटेरियल के, मतलब मटेरियल आपका कॉमन हो और उनके आपस के मॉलिक्यूल्स के बीच में जो फोर्स लग रहा होगा वो फोर्स ऑफ कोहेशन होगा। इसका बहुत अच्छा एग्जांपल आप लोगों ने fluidmechanics में देखा होगा, जिसमें सरफेस टेंशन वगैरह, फोर्स ऑफ कोहेशन और कैपिलरिटी में फोर्स ऑफ एडहेशन और फोर्स ऑफ कोहेशन का कॉन्सेप्ट आता है। तो अलग-अलग मॉलिक्यूल्स के बीच में जो फोर्स लगेगा फोर्स ऑफ एडहेशन है। मतलब अगर मैं ये हाथ रख दूं ऐसे बोर्ड पे, बोर्ड पे रख दूं या यहाँ पे रख दूं तो ये फोर्स ऑफ एडहेशन है। और इसमें जो इनफाइनाइट नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स है उनके बीच में आपस में जो फोर्स लग रहा होगा हाथ में वो फोर्स ऑफ कोहेशन है, वो फोर्स ऑफ कोहेशन है। देखा होगा आप लोगों ने कि जब अगर नीचे पानी रखा हुआ है और ग्लास उसके ऊपर रख दी जाए तो ग्लास को जैसे ही उठाते हैं, ग्लास को क्या करोगे, जैसे ही उठाओगे आप, तो ग्लास को जैसे ही उठाओगे तो आपको फोर्स लगाना पड़ता है उसको नहीं उठाने के लिए। तो यानी कि वाटर के मॉलिक्यूल्स और जो आपके ग्लास के मॉलिक्यूल्स है उनके बीच में फोर्स ऑफ एडहेशन लग रहा है, डिफरेंट डिफरेंट फोर्स ऑफ एडहेशन लग रहा है। तो वैसे ही इसके जो मॉलिक्यूल्स हैं और ये जो पैटर्न के मॉलिक्यूल्स हैं, इनके जहां जहां पे सरफेस कांटेक्ट है वहां वहां पे क्या होगा, फोर्स ऑफ एडेशन लगेगा। और जब आप इसको खींचोगे, जब आप खींचोगे तो हो सकता है कैविटी का शेप खराब हो जाए। जब आप इसको खींचोगे तो हो सकता है बेटा क्या, कैविटी का शेप खराब हो जाए। तो उसको ओवरकम करने के लिए, उसको ओवर, ओवरकम करने के लिए हम लोग टेपर प्रोवाइड करा देते हैं, पैटर्न में टेपर प्रोवाइड करा देते हैं। टेपरिंग से होगा क्या कि आपका जो पैटर्न है वो इजीली रिमूव हो जाएगा। वो इजीली क्या हो जाएगा, रिमूव हो जाएगा। कैसे इजीली रिमूव हो जाएगा कि जब ये ऊपर वाला पार्ट हटेगा, जब ये ऊपर वाला पार्ट बेटा हटेगा, ऊपर वाला पार्ट जब हटेगा तो एक कैविटी क्रिएट कर देगा। एक क्या क्रिएट कर देगा, कैविटी क्रिएट कर देगा। और जो नीचे वाला पार्ट है, नीचे वाला पार्ट है, जब वो निकल रहा होगा उस कैविटी से तो वो कांटेक्ट नहीं बनाएगा क्योंकि टेपर है। वो कांटेक्ट नहीं बनाएगा क्योंकि क्या है बेटा, टेपर है। वो कांटेक्ट नहीं बनाएगा, वो टेपर है, और इजिली वो निकल के बाहर चला आएगा, इजिली वो बाहर निकल के चला आएगा, ठीक है, वो इजिली बाहर निकल के चला आएगा। तो टेपरिंग प्रोवाइड की जाती है for easy removal of pattern. Such type of allowances is known as draft allowances. मतलब कि पैटर्न को आसानी से निकालने के लिए जो अलाउंसेस दिया जाता है, ठीक है, पैटर्न को इजी निकालने के लिए जो टेपर्ड प्रोवाइड कराया जाता है पैटर्न में, उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, उसे ही हम लोग क्या कहते हैं बेटा, ड्राफ्ट अलाउंस कहते हैं। सीधे सीधे क्वेश्चन पूछ लेता है कि for easy removal of pattern, ठीक है, the taper provided in a taper provided in a pattern is known as which type of allowance. मतलब टेपरिंग किस टाइप ऑफ अलाउंस में प्रोवाइड कराई जाती है मटेरियल को आसानी से निकालने के लिए, मटेरियल को आसानी से निकालने के लिए, तो वो होगा बेटा क्या, ड्राफ्ट अलाउंस। वो होगा क्या, ड्राफ्ट अलाउंस। तो अब ये ड्राफ्ट अलाउंस की वैल्यू कितनी होती है, ये वैल्यू होती है लगभग, ये जो ड्राफ्ट अलाउंस की वैल्यू, वैल्यू कितनी होती है, तो ड्राफ्ट अलाउंस की जो वैल्यू होगी वो मटेरियल टू मटेरियल डिपेंड करेगी कि किसमें कितना देना है, उसकी एडहेसिव प्रॉपर्टी पे और मोल्डिंग सैंड की एडहेसिव प्रॉपर्टी पे। तो आधा से दो डिग्री तक के बीच में, हाफ टू टू डिग्री तक के बीच में हम लोग ड्राफ्ट अलाउंसेस प्रोवाइड कराते हैं। ये जो टेपर दिया गया है, ये जो टेपर दिया गया है आधा से दो डिग्री, ये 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 थीटा, ठीक है, ये वाला जो थीटा दिया गया है। तो कहने का मतलब ये है कि पैटर्न को आसानी से निकालने के लिए, पैटर्न को आसानी से निकालने के लिए मोल्डिंग सैंड मटेरियल से जो टेपर प्रोवाइड कराया जाता है, जो क्या प्रोवाइड कराया जाता है, जो टेपर प्रोवाइड कराया जाता है उसे ही हम लोग ड्राफ्ट अलाउंसेस कहते हैं। और ये मटेरियल टू मटेरियल डिफरेंट होगा, किसी में आधा डिग्री होगा, किसी में एक डिग्री, किसी में डेढ़ डिग्री, तो इसकी रेंज जो होती है वो आधा डिग्री से दो डिग्री होती है। क्लियर है? क्लियर है ड्राफ्ट अलाउंसेस के बारे में? ठीक है बेटा।
ओके, तो चलिए हम लोग तीसरे की तरफ चलते हैं, तीसरे की तरफ चलते हैं, that is a machining allowance. Machining allowance, machining allowance क्या है बेटा? मशीनिंग अलाउंस क्या है? नाम से ही पता चल रहा है कुछ ना कुछ इसमें ऑपरेशन परफॉर्म किया जा रहा होगा मशीनिंग का, ठीक है, कुछ ऑपरेशन परफॉर्म किया जा रहा होगा इसमें मशीनिंग का। तो होगा क्या, मशीनिंग का ऑपरेशन परफॉर्म किया जा रहा होगा, होगा क्या इसमें बेटा? इसमें क्या होगा, ध्यान से सुनिएगा बिल्कुल, कि मैंने आपको बताया कि कास्टिंग का कोई भी ऐसा प्रोडक्ट आप डायरेक्टली यूज नहीं कर सकते। It is impossible to made a casting product without any defect. मतलब कि ये एक तरीके से इम्पॉसिबल है कास्टिंग के द्वारा ऐसा प्रोडक्ट बनाना जिसमें डिफेक्ट ना हो। और अगर मान लो कि उसमें गैस डिफेक्ट आ गया, स्कैब डिफेक्ट आ गया, ये, ये सारे डिफेक्ट आ गए, तो हम लोग उसको यूज फॉर्म में लाने के लिए ऊपर से, ठीक है, जो रफ सरफेस वगैरह क्रिएट हो गई है उसको क्या करते हैं, मटेरियल रिमूव करेंगे। तो मटेरियल रिमूवल प्रोसेस ही मशीनिंग कहलाता है, मटेरियल रिमूवल प्रोसेस ही मशीनिंग कहलाता है। तो कहने का मतलब ये है कि जैसे अगर ये पेन बन के आई है और यहाँ पे गड्ढे हैं या कुछ भी डिफेक्ट आ गया है और ये यूजेबल फॉर्म में नहीं है, तो हम क्या करेंगे, हम इसको पहले मशीन करेंगे, यहाँ से कुछ मटेरियल रिमूव करेंगे, यहाँ से रिमूव करेंगे, यहाँ से, यहाँ से। तो कहने का मतलब ये है कि इसको यूजेबल फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए, जो ताकि जिसके पास अपनी कुछ अच्छी प्रॉपर्टी भी हो, जो देखने में भी ठीक लगे या वो सारी चीजें लगे, तो हमें मटेरियल को रिमूव करना पड़ेगा, मटेरियल को रिमूव करना पड़ेगा। तो हमारा जो ऑब्जेक्ट है, जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो छोटा हो जाएगा, हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो क्या हो जाएगा बेटा, छोटा हो जाएगा। तो अगर वो हमारा ऑब्जेक्ट छोटा हो गया तो यानी पैटर्न को हमें पहले ओवर साइज बनाना पड़ेगा। पैटर्न को क्या करना पड़ेगा बेटा, इसमें पैटर्न को इसमें भी क्या बनाना पड़ेगा, ओवर साइज बनाना पड़ेगा। For compensating, for compensating machining allowance, pattern should be, pattern should be oversized, pattern should be oversize. तो अगर ओवरसाइज है, पैटर्न को ओवरसाइज बनाया जा रहा है, पैटर्न को ओवरसाइज बनाया जा रहा है, तो यानी कि ये किस टाइप का अलाउंस है, पॉजिटिव अलाउंस है। किस टाइप का अलाउंस है, पॉजिटिव अलाउंस है। बिल्कुल श्रिंकेज वाले के जैसा कि वहाँ पे क्या हो रहा था कि लिक्विड की प्रॉपर्टी चेंज हो रही थी, वो लिक्विड स्टेट से सॉलिड स्टेट में आ रहा था, उसकी वजह से जो उसका कॉन्ट्रैक्शन हो रहा था उसकी वजह से पैटर्न को ओवरसाइज बना रहे थे। इसमें क्या है, जो डिफेक्ट प्रोड्यूस हो जा रहे हैं उसको यूजेबल फॉर्म में लाने के लिए, उसको यूजेबल फॉर्म में लाने के लिए हमें उसमें मशीनिंग ऑपरेशन परफॉर्म करना पड़ रहा है, जिससे हमारा ऑब्जेक्ट का सा-, जो हमारा ऑब्जेक्ट है उसकी डायमेंशन क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। और जिससे हमारी ऑब्जेक्ट की डायमेंशन अगर कम हो वो हमारा डिजायर्ड शेप एंड साइज को फुलफिल नहीं कर रहा है। तो डिजायर्ड शेप एंड साइज को अगर फुलफिल नहीं कर रहा है तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें पहले से ही पैटर्न को ओवरसाइज बना देना पड़ेगा, और पहले से ही अगर हम पैटर्न को ओवरसाइज बना दे रहे हैं तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, पॉजिटिव अलाउंस। उसे क्या कहते हैं, पॉजिटिव अलाउंस, ठीक है। तो मशीनिंग अलाउंस में एक बड़ा अच्छा सा क्वेश्चन आता है, एक बड़ा सा अच्छा सा क्वेश्चन आता है मशीनिंग अलाउंस में। ये याद रखिएगा कि पैटर्न की जो साइज है वो ओवर साइज करना पड़ेगा, ठीक है। उसको क्या करना पड़ेगा, ओवर साइज करना पड़ेगा, इसलिए इसको पॉजिटिव अलाउंस बोलते हैं, इसलिए इसको पॉजिटिव अलाउंस बोलते हैं। तो एक क्वेश्चन आया हुआ है मशीनिंग अलाउंसेस में, ठीक है, कि design a, design a pattern, design a pattern, design a pattern which have 1 mm, 1 mm, 1 mm, which have 1 mm machining allowances, which have 1 mm machining allowances given to each surface, which have 1 mm machining allowances given to each surfaces, ठीक है, each surfaces। तो हमारा जो ऑब्जेक्ट है, जो हमारा फाइनल ऑब्जेक्ट है वो इस फॉर्म में बन के आना चाहिए। जो हमारा फाइनल ऑब्जेक्ट है वो इस फॉर्म में बन के आना चाहिए। हमारा जो फाइनल ऑब्जेक्ट है वो इस फॉर्म में बन के आना चाहिए। उसकी डायमेंशन है सौ, डेढ़ सौ, अस्सी, सौ एम एम, डेढ़ सौ एम एम, अस्सी एम एम, और यहाँ पे एक phi is equal to fifty M M, phi is equal to fifty M M dia का एक होल क्रिएट करना है। Phi is equal to fifty M M dia का एक होल क्रिएट करना है। तो यानी कि हमें पैटर्न डिजाइन करना है इसके लिए, ठीक है। इसका फाई बताना है, इसका एक्स बताना है, इसकी वाई बताना है, इसका जेड बताना है, ठीक। इसका फाई बताना है, इसका एक्स बताना है, इसका वाई बताना है, इसका जेड बताना है। सारी वैल्यू हमको इसके बारे में बताना है, ठीक है। देख लीजिए क्वेश्चन एक बार।
Design a pattern which have one mm machining allowances given to each surface. Her surface पे एक एम एम का मशीनिंग अलाउंस कर देना है, हर सरफेस पे एक एम एम का मशीनिंग अलाउंसेस देना है बेटा। तो क्वेश्चन को देखिए ध्यान से और समझिए कैसे सॉल्व होगा। आसान क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा दिमाग लगाना है आपको, अपने आप सॉल्व हो जाएगा। यहाँ देखिए वो क्या कह रहा है कि हर सरफेस पे मशीन करना है, मतलब ये वाला सरफेस हो, ये वाला हो, ये वाला हो, इसके पीछे वाला हो, उधर वाला हो, इन सब सरफेस पे आपको मशीनिंग करना है, इन सब सरफेस पे मशीनिंग करना है। तो अगर ये 100 एम एम का है, मैंने इस सरफेस पे मशीनिंग कर दिया और इसके पैरेलल में उस सरफेस से मशीनिंग कर दिया, ये कम हो जाएगा, ये कम हो जाएगा, मतलब एक एम एम ये इधर से कम हो जाएगा, एक एम एम इधर से कम हो जाएगा, तो मतलब ये अट्ठानवे एम एम का बनेगा। तो एक एम एम अगर हमें ईच सरफेस पे मशीनिंग करना है, तो अगर मैं इसकी डायमेंशन 102 एम एम की बना दूं, 102 एम एम की बना दूं, तो अब चाहे मैं इधर से एक एम एम मशीन कर दूं उस सरफेस से, उस सरफेस को एक एम एम मशीन कर दूंगा, तो हमारा 100 एम एम बन जाएगा, 100 एम एम बन जाएगा। वैसे ही ये 150 एम एम है, एक एम एम इस वाले सरफेस को मशीन करना है और एक एम एम इसके पैरेलल वाले सरफेस को मशीन करना है, एक एम एम इसके पैरेलल वाले सरफेस को मशीन करना है। तो मतलब कि अगर मैंने उनको मशीन कर दिया बिना अलाउंस को दिए तो ये 148 एम एम का हो जाएगा। तो यानी कि इसको भी हमें 2 एम एम बढ़ाना पड़ेगा, 102 एम एम, एक सौ बावन एम एम का ये डायमेंशन लेनी पड़ेगी, दैट इज वाई. जेड क्या है, 80 एम एम पे कौन सा फर्क आने वाला है। ऊपर वाले सरफेस को अगर मैं मशीन कर दूं एक एम एम और उसके नीचे वाले सरफेस को एक एम एम मशीन कर दूंगा तो वो 78 एम एम यानी 78 एम एम का बन जाएगा, और 78 एम एम का बन जाएगा तो हमारा डिजायर्ड शेप होगा नहीं, तो यानी इसको भी 2 एम एम हमको क्या करना पड़ेगा, बढ़ाना पड़ेगा, यानी कि 82 एम एम। ईच सरफेस दिया हुआ है बेटा, ध्यान से पढ़िएगा, ईच सरफेस पे एक एम एम का मशीनिंग करना है, ईच सरफेस पे एक एम एम का मशीनिंग करना है, तो यानी ये तो इसकी डायमेंशन हो गई। अब मेन है होल वाले में, मेन है होल वाले में, होल वाले में देखिए कैसे होगा, होल वाले में कैसे होगा, 50 एम एम का है। अब आप सोच रहे होंगे कि एक एम एम इधर से भी जोड़ वो कर देते हैं, वो कर देंगे तो क्या बन जाएगा। अगर यहां देखो 50 एम एम का हमको बनाना है, अगर मैंने इधर से मशीन कर दिया और इधर से भी, मतलब एक एम एम का पूरा का पूरा थिकनेस को मशीन कर दिया, तो इसके डाया में लगभग 2 एम एम का फर्क आ जाएगा, 2 एम एम का डाया में फर्क आ जाएगा। अगर मैं एक एम एम को मशीन करता हूं लेके पूरा, एक एम एम को पूरा मशीन करता हूं लेके पूरा, तो इसका जो बन जाएगा वो ऐसा बन जाएगा, कुछ ऐसा बन जाएगा। एक एम एम इधर से भी कम हो जाएगा, एक एम एम इधर से भी कम हो जाएगा, यानी कि डाया इसका 52 एम एम का बन जाएगा। डाया इसका कितने एम एम का बन जाएगा, 52 एम एम का बन जाएगा। लेकिन यहां पे क्या करना है, हमें मशीन करना है कि 50 एम एम बन जाए, 50 एम एम बन जाए। तो यानी कि अगर मैं होल, अगर मैं होल 48 एम एम का बना दूं, अगर मैं होल 48 एम एम का बना दूं तो फिर क्या होगा, अगर मैं होल 48 एम एम का बना दूं तो जब मैं मशीन करूँगा, तो जब मैं मशीन करूँगा तो एक एम एम ये वाला सरफेस से भी जाएगा, एक एम एम ये वाला सरफेस से भी जाएगा, मतलब एक एम एम वो पूरा काटता हुआ जाएगा ना, एक एम एम चारों तरफ काटता हुआ जाएगा पूरे सरफेस। तो जब एक एम एम पूरे सरफेस को वो काट देगा तो उसके डाया में कितना फर्क आ जाएगा, तो एक एम एम इधर से कम हो गया, एक एम एम इधर से कम हो गया, तो यानी कि कितना बचेगा, 48 एम एम, 48 एम एम। तो 48 एम एम जब रहेगा तो उसको जब हम लोग काट देंगे, जब काट देंगे तो वो बढ़ के कितने में कन्वर्ट हो जाएगा, 50 एम एम में। 48 एम एम का जब रहेगा तो जब हम लोग उसको मशीन कर देंगे एक एक एम एम, एक एम एम पूरे सरफेस को मशीन कर दिया, तो पूरे सरफेस को मशीन कर दिया तो डाया में कितना फर्क आया, डाया में कितना फर्क आया, मतलब एक एम एम यहाँ से भी बढ़ गया होगा और एक एम एम यहाँ से भी बढ़ गया होगा, तो एक एम एम इधर से बढ़ा, एक एम एम इधर से बढ़ा, तो मतलब डाया हमारा कहाँ पे कन्वर्ट हो गया, 50 एम एम में। डाया किसमें कन्वर्ट हो गया बेटा, 50 एम एम में। तो याद रखिएगा कि मशीनिंग अलाउंस में, मशीनिंग अलाउंस में जब आप देते हैं तो एक्सटर्नल डायमेंशन में जब मटेरियल ऐड होगा तो डायमेंशन बढ़ेगी, और जब इंटरनल डायमेंशन की बात आती है वहाँ जब मटेरियल को ऐड कर दोगे तो डायमेंशन घट जाएगी, वहाँ जब मटेरियल को ऐड कर दोगे तो डायमेंशन घट जाएगी। मटेरियल ऐड करना है चाहे इंटरनल हो या एक्सटर्नल हो, मटेरियल ऐड करना है चाहे इंटरनल हो या एक्सटर्नल हो, बस फर्क इतना रहेगा कि एक्सटर्नल में जब आप मटेरियल ऐड करोगे तो वहाँ पर डायमेंशन की वैल्यू बढ़ जाएगी, और जब इंटरनल वाले में मटेरियल को ऐड करोगे तो डायमेंशन की वैल्यू कम हो जाएगी। क्लियर है? ठीक है बेटा, इतनी सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। तो अब चाहे आपसे मशीनिंग अलाउंस में एक्सटर्नल डायमेंशन के बारे में पूछे, इंटरनल डायमेंशन के बारे में पूछे, चीजें क्लियर हो गई होंगी। ठीक है, चीजें क्लियर हो गई होंगी। तो आइए हम लोग नेक्स्ट अलाउंस के बारे में बात करते हैं, जिसका नाम था shaking allowance. Shaking allowance, shaking allowance क्या है, नाम से ही पता चल रहा है, नाम से ही पता चल रहा है बेटा। देखिए शेकिंग अलाउंस क्या है, ये है हमारा पैटर्न, ये हमारा क्या है, पैटर्न है, ये हमारा पैटर्न है। तो होगा क्या, जब पैटर्न माउल्डिंग सैंड के अंदर फिटेड रहता है, रैमिंग वगैरह एक्शन करके हम लोग रखते हैं, तो यहाँ पे फोर्स ऑफ एडेशन काफी लग रहा होता है, फोर्स ऑफ एडेशन काफी लग रहा होता है। तो हम लोग अचानक से पैटर्न को पकड़ के खींच नहीं लेते, क्योंकि अगर अचानक से पैटर्न को पकड़ के आपने ऊपर खींच लिया, ठीक है, तो हो सकता है जो आपने कैविटी क्रिएट की है वो डिस्टर्ब हो जाए, और जो कैविटी क्रिएट की है अगर वो डिस्टर्ब हो गया, कैविटी क्रिएट की है अगर वो डिस्टर्ब हो गया तो फिर क्या होगा, आपकी जो डिजायर्ड शेप एंड साइज का प्रोडक्ट बनना था क्या वो बन पाएगा? बिल्कुल नहीं बन पाएगा। और वो नहीं बन पाएगा तो यानी हमारा पर्पस खत्म हो गया। तो हम लोग उसको निकालने से पहले करते क्या है, आप लोगों ने प्रैक्टिकल में देखा होगा, ठीक है, अगर आप लोगों ने कास्टिंग का प्रैक्टिकल किया है अपने डिप्लोमा में या बीटेक में, तो हम लोग उसमें सीव डाल के पहले उसको ऐसे ऐसे हिलाते हैं, उसको शेक करते हैं। तो ऐसे शेक करने से क्या होता है कि वो सरफेस को छोड़ देता है, जहां जहां पे कांटेक्ट में रहता है उस सरफेस को छोड़ देगा, सरफेस को छोड़ देगा और फिर आसानी से पैटर्न बाहर निकल आता है। लेकिन उसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज क्या है? सबसे बड़ा डिसएडवांटेज ये है कि जब आप उसको हिलाओगे, जब आप क्या करोगे बेटा, उसको शेक करोगे, तो जो कैविटी का साइज है वो बड़ा हो जाता है। कैविटी का साइज क्या हो जाता है? बड़ा हो जाता है। तो कैविटी का साइज अगर आपका बड़ा हो गया तो जो अब आप मटेरियल को, मॉल्टन मटेरियल को उसमें डालने वाले हो लिक्विड स्टेट में, ठीक है, उसके बाद जो साइज बन के आएगा क्या वो डिजायर्ड शेप एंड साइज का रहेगा? क्या डिजायर्ड शेप एंड साइज का रहेगा? नहीं। अब वो बड़ा बन के आएगा क्योंकि कैविटी बड़ी हो गई है। आपने जब उसको सेक किया पैटर्न निकालने के लिए तो कैविटी फैल गई, कैविटी फैल गई तो मतलब जो प्रोडक्ट बन के आएगा वो बड़ा बन के आएगा, और बड़ा बन के आएगा तो मतलब वो अब आपकी डिजायर्ड डायमेंशन का नहीं है, ठीक है। तो अगर हमको उसको ओवरकम करना है, अगर हमको उसको ओवरकम करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा? पैटर्न को, अगर हमको उसको ओवरकम करना है तो हमें पैटर्न को बेटा अंडर साइज बनाना पड़ता है। क्या बनाना पड़ता है? अंडर साइज। अभी आपने मशीनिंग अलाउंसेस में देखा, श्रिंकेज अलाउंसेस में देखा, ओवर साइज बनाना पड़ रहा था। यहाँ पे पैटर्न को अंडर साइज बनाना पड़ रहा है। और पैटर्न को अगर अंडर साइज बनाना पड़ रहा है मतलब मटेरियल रिमूव कर रहे हो, पैटर्न के ओरिजिनल डायमेंशन से मटेरियल रिमूव कर रहे हो, और मटेरियल रिमूव कर रहे हो तो यानी ये किस टाइप का अलाउंस है? निगेटिव अलाउंस है। किस टाइप का अलाउंस है? निगेटिव अलाउंस है, ठीक है। तो करीब हजारों बार एग्जाम में आया हुआ है कि इनमें से कौन सा अलाउंस निगेटिव अलाउंस है, ठीक है। ऑप्शन दिया रहेगा, shrinkage allowance, machining allowance, shaking allowance, draft allowance, ऐसे पूछेगा, ठीक है आपसे। तो आपको यहाँ पे छांटना पड़ेगा कि कौन सा अलाउंस निगेटिव अलाउंस है, कौन सा अलाउंस पॉजिटिव अलाउंस है। जिसमें पैटर्न ओवर साइज का बनाएंगे वो पॉजिटिव अलाउंस है, जिसमें पैटर्न को अंडर साइज का बनाएंगे वो निगेटिव अलाउंस है, क्योंकि मटेरियल को अब आपने रिमूव कर दिया। क्या कर दिया बेटा? मटेरियल को अब आपने रिमूव कर दिया है। समझ में आ गया सेकिंग अलाउंस क्या है, सेकिंग अलाउंस क्या है, चीजें क्लियर हो गई। पैटर्न को किस साइज का बनाते हैं ये क्लियर हो गया। मटेरियल रिमूवल करके बनाएंगे, और मटेरियल अगर रिमूवल करके बना रहे हैं तो वो किस टाइप का अलाउंस है? निगेटिव अलाउंस है। किस टाइप का अलाउंस है? निगेटिव अलाउंस है। ओके, चलिए नेक्स्ट आता है हमारा लास्ट डिस्टॉर्शन अलाउंस। कौन सा बेटा? Distortion allowance.
नेक्स्ट आएगा हमारा लास्ट डिस्टॉर्शन अलाउंस। तो डिस्टॉर्शन अलाउंस है क्या? यहां देखिएगा डिस्टॉर्शन अलाउंस है क्या बेटा, क्या होता है डिस्टॉर्शन अलाउंस, यहां देखिए, समझिए इस चीज को, ठीक है। जब मान लीजिए कोई ऐसा प्रोडक्ट आपको बनाना है, कोई ऐसा प्रोडक्ट आपको बनाना है जिसमें लेंथ ऑफ कॉन्ट्रैक्शन अलग-अलग हो, जिसमें क्या हो बेटा, लेंथ ऑफ कॉन्ट्रैक्शन अलग-अलग हो। यहाँ पे देखा ये आउटर वाले सरफेस का, ये वाले एंड का लेंथ है एल वन और ये वाले एंड का लेंथ है एल टू। एल टू छोटा है, एल वन बड़ा है। तो हमने ये देखा है कि जब ये सॉलिडिफाई हो रहा होगा, स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में आप लोगों ने थर्मल एक्सपेंशन और थर्मल कॉन्ट्रैक्शन पढ़ रहा होगा, पढ़ा होगा कि जब टेम्परेचर ड्रॉप हो रहा होता है तो वो थर्मल थर्मली कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, सिकुड़ रहे होते हैं, और जब टेम्परेचर राइज हो रहा होता है तो मटेरियल थर्मली एक्सपेंड होता है, एक्सपेंड होता है। तो वहां पे जो थर्मल एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन पढ़ा होगा हमने, थर्मल एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन पढ़ा होगा, वो कुछ ऐसा पढ़ा होगा, सोम से इसको थोड़ा सा कोरिलेट करते हैं, अल्फा एल डेल्टा टी या कुछ ऐसा पढ़ा होगा, अल्फा एल डेल्टा टी मतलब कि ये टेम्परेचर बढ़ रहा है तो एक्सपेंड होगा, टेम्परेचर कम हो रहा है तो ये कॉन्ट्रैक्ट होगा, ठीक है। तो थर्मल एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन, तो हमारे केस में क्या है, पोरिंग टेम्परेचर से टेम्परेचर कम हो रहा है, मतलब कि अब वो सॉलिडिफाई की तरफ जा रहा है, तो सॉलिडिफाई हो रहा है तो यानी कि हमें थर्मल कॉन्ट्रैक्शन पे ध्यान देना है। हमें किस पे ध्यान देना है, थर्मल कॉन्ट्रैक्शन पे। तो थर्मल कॉन्ट्रैक्शन पे मतलब कि अल्फा एल डेल्टा टी, तो यानी कि थर्मल कॉन्ट्रैक्शन इज, ये क्या है, थर्मल कोफिशिएंट ऑफ एक्सपेंशन है अल्फा, ये तो मटेरियल का है, ठीक है, इस पर ये तो पूरी, पूरी जगह एक ही मटेरियल है, तो इससे हमें मैटर नहीं है, ठीक है, थर्मल कोफिशिएंट ऑफ एक्सपेंशन या कॉन्ट्रैक्शन। एल क्या है, एल यानी कि थर्मल कॉन्ट्रैक्शन एल पे भी डिपेंड करता है, मतलब जैसी लेंथ होगी उस हिसाब से थर्मल कॉन्ट्रैक्शन होगा, थर्मल कॉन्ट्रैक्शन होगा, मतलब कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एल है, यानी कि जिसकी लेंथ ज्यादा होगी वो ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट होगा और जिसकी लेंथ कम होगी वो कम कॉन्ट्रैक्ट होगा, जिसकी लेंथ ज्यादा होगी वो ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट होगा और जिसकी लेंथ कम होगी वो कम कॉन्ट्रैक्ट होगा। कहने का मतलब क्या हुआ, कहने का मतलब यहां पे ये हुआ बेटा कि अगर एल वन है L one is greater than L two, तो यानी कि बाहर वाला जो ये वाला है, ये वाली लेंथ, ये ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट होगी इन कंपैरिजन टू एल टू। तो यानी मान लो ये कॉन्ट्रैक्ट होके यहाँ पे आ गई और ये कॉन्ट्रैक्ट होके यहीं पे रह गई। ये कॉन्ट्रैक्ट होने के बाद ए बी, ए जो है ए डैश पे आ गया, बी जो है बी डैश पे आ गया, वो इतना कॉन्ट्रैक्ट हो गया, ये इतना कॉन्ट्रैक्ट हो गया, ठीक है। तो ये क्या एक पोजीशन पे रह पाएँगे? दोनों मटेरियल जुड़े हुए हैं, तो ए डैश जो है बी डैश वाले पॉइंट को अपनी तरफ खींचेगा, ए डैश वाला पॉइंट जो है बी डैश वाले पॉइंट को अपनी तरफ खींचेगा, और जब वो खींच रहा होगा, जब वो खींच रहा होगा तो आपका ऑब्जेक्ट कुछ ऐसा बन जाएगा, आपका ऑब्जेक्ट कुछ ऐसा बन जाएगा। मतलब कि हो सकता है, हो सकता है वो आपका ऑब्जेक्ट ऐसा थीटा डिग्री बेंड हो जाए, थीटा डिग्री बेंड हो जाए। मतलब कि ऑब्जेक्ट चाहिए था ऐसा, लेकिन due to, due to different thermal contraction object ऐसे फैल गया, ऑब्जेक्ट ऐसे फैल गया, तो यानी कि ऑब्जेक्ट आपका डिस्टॉर्ट हो गया। ऑब्जेक्ट आपका क्या हो गया बेटा? डिस्टॉर्ट हो गया। डिस्टॉर्ट मतलब बेकार हो गया आपका, ठीक है, उसका शेप एंड साइज बदल गया है। जैसा आपको ऑब्जेक्ट चाहिए था वैसा ऑब्जेक्ट अब ये नहीं बना है। तो इसको ओवरकम करने के लिए क्या करेंगे कि जितना वो डिस्टॉर्ट हो रहा है बाहर की तरफ, ठीक है, पहले से उतना डिस्टॉर्ट कर दो अंदर की तरफ। जितना वो डिस्टॉर्ट हो रहा है बाहर की तरफ शेप बदल रहा है, पहले से ही उसको क्या कर दो, पैटर्न को अंदर की तरफ बना दो। मतलब कि जो हमारा डिजायर्ड पैटर्न है कुछ उसको ऐसा बना दो, ऐसा बना दो। तो जब ये डिस्टॉर्ट होगा तो डिस्टॉर्ट होने के बाद क्या हो जाएगा, सीधा हो जाएगा। जब ये डिस्टॉर्ट होके फाइनल प्रोडक्ट बन के आएगा इसमें, तो ये कुछ ऐसा बन के आ जाएगा, ऐसा बन के आ जाएगा, और यही हमको चाहिए। तो ये है हमारा पैटर्न, ये है हमारा पैटर्न डिस्टॉर्शन अलाउंस को कंपनसेट करने के लिए, और जो ये बन के आया है ये हमारा है फाइनल प्रोडक्ट या फाइनल ऑब्जेक्ट। समझ गए ये डिस्टॉर्शन किस वजह से होता है, ये समझ गए? ये भी क्वेश्चन पूछा गया है कि डिस्टॉर्शन किस वजह से होता है, कि due to different length of thermal contraction, मतलब थर्मल कॉन्ट्रैक्शन अगर अलग-अलग है कहीं भी आपके कास्टिंग के सॉलिडिफिकेशन के टाइम में, तो वहाँ पे डिस्टॉर्शन आना ही आना है। तो उस डिस्टॉर्शन अलाउंस को अगर कंपनसेट करना है तो पहले से जिस डायरेक्शन में आपका वो पैटर्न मुड़ रहा है उसके अपोजिट डायरेक्शन में पैटर्न को मोड़ दीजिए, उसके अपोजिट डायरेक्शन पैटर्न को मोड़ दीजिए, तो हमारा काम आसान हो जाएगा, हमारा काम बन गया, ठीक है।
तो यहाँ पे हमारे सारे अलाउंसेस खत्म होते हैं। जिसने भी ये वीडियो नहीं देखा या जो आज पहली बार इस वीडियो को देख रहा है, चौथे वीडियो को, ठीक है, तो शुरू से जाए, पहला दूसरा तीसरा वीडियो देखे, चौथा वीडियो देखे, तब जाके चीजें समझ में आएंगी, तब जाके चीजें आपको क्लियर होंगी। और मैंने आपको बताया कि पैटर्न अलाउंसेस से बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसको हमने डिटेल में पढ़ लिया है, उसको हमने न्यूमेरिकल वे में पढ़ लिया है, ठीक है। आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, पीडीएफ वगैरह आपको उसमें प्रोवाइड करा दी जाएगी, सब कुछ दे दिया जाएगा, ठीक। अगर आपको पेड कोर्स के बारे में जानकारी चाहिए तो हमारे काउंसलर से आप बात कर सकते हैं, सारी चीजें कर सकते हैं। तो कहने का मतलब क्या है कि ये जो प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी की आपकी क्लास चली वन टू थ्री फोर, इसमें आप लोगों ने देखा होगा कि बहुत कुछ आपको सीखने को मिला है, बहुत कुछ आपको सीखने को मिला है, जिसमें आपने कास्टिंग के बारे में जाना, पैटर्न के बारे में जाना, पैटर्न अलाउंसेस के बारे में जाना और उसको न्यूमेरिकल वे में जाना। ये अलाउंसेस तो हमने पढ़ लिया, उसको न्यूमेरिकल वे में जाना जो कि जानना बहुत जरूरी है, जिससे क्लियरिटी आ जाती है, जिससे ये होता है कि हम जो पढ़ रहे हैं वो सही पढ़ रहे हैं, ठीक है, हम जो पढ़ रहे हैं वो सही पढ़ रहे हैं। तो क्लास को अच्छे से आप लोग पढ़िए, रिवाइज करिए। मेरा वादा है कि आपने अगर पूरा प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी की क्लास कर लिया, ठीक है, या पूरा कोर्स जितने भी सब्जेक्ट पढ़ाए जाएंगे पूरी क्लासेस आपने कर लिया, तो आपको सफलता से कोई भी नहीं रोक सकता, क्योंकि यहाँ पे छोटी से छोटी चीज को लेके बड़ी से बड़ी चीज आपको आसान भाषा में एक्सप्लेन किया जाएगा, आपको आसान भाषा में एक्सप्लेन किया जाएगा। हिंदी इंग्लिश की कोई समस्या नहीं है, सबको हिंदी में भी डेफिनेशन बताई जाती है, इंग्लिश में भी समझाया जाता है। सारी चीजें जब तक क्लियर नहीं हो जाएंगी तब तक आपको एक्सप्लेन किया जाएगा। चलिए फिर ठीक है, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में, तब तक आप लोग इसको रिवाइज करते रहिए, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Okay, thank you.